गरीब मां की gawar और modern beti ki chhath puja। ये लो, काला धागा तैयार है। मोहिनी बेटी, हाथ आगे कर, तेरे बांधू, फिर मुझे त्रिशा के भी बांधना है। जी माँ। सुमन अपनी बड़ी बेटी के हाथ में काला धागा बांध देती है। फिर वह छोटी बेटी त्रिशा से कहती है तो त्रिशा मना करती है। अरे माँ, ये सब क्या फालतू चीज है, मुझे ये नहीं बांधना, मुझे आप लोगों की तरह ओल्ड फैशन gawar नहीं दिखना है। अरे बेटा, ये कोई ओल्ड फैशन वाली चीज नहीं है, ये नजर के लिए होता है, और तू तो इतनी सुंदर है, लोग तुझे देखकर नजर लगा देंगे तो। तो मैं हूं ही इतनी so beautiful, so elegant, looking like a wow. मैं तो चाहती हूँ लोग मुझे देखें, इसलिए ये काला धागा मैं नहीं बांधूंगी। गवारपन बंद कर दीजिए आप लोग भी। त्रिशा, ये क्या बदतमीजी है, माँ तुझे कुछ कह रही हैं तो तुझे उनकी बात सुननी चाहिए ना। जब ये gawar चीज करने के लिए आप हो तो मैं क्यों करूं? मैं मॉडर्न हूं और मुझे मॉडर्न ही रहने दीजिए। जा रही हूं साक्षी के साथ घूमने। ये छोटे कपड़े पहनकर तू कहाँ घूमने जा रही है? अरे अपनी बड़ी बहन की तरह सूट सलवार पहनकर दिन पर दिन बदतमीज होती जा रही है। तेरे भले के लिए ही कह रही हूं मैं। ओ प्लीज माँ, ये बहन जी टाइप की चीज मुझे करने को मत कहिए। इतना पढ़ लिखने के बाद मैं ये gawar हरकतें करूंगी, लोग हंसेंगे मुझ पर। आप प्लीज मेरा टाइम वेस्ट मत कीजिए, मैं जा रही हूँ, बाय। हे भगवान, मैं तो हार गई हूँ इस लड़की को समझा समझा कर। सुमन त्रिशा को समझाती है, लेकिन त्रिशा अपनी माँ की बात को नजरअंदाज करके घर से बाहर चली जाती है। दरअसल सुमन एक गरीब माँ थी जिसने बड़ी मुश्किलों से अपनी दोनों बेटियों को पाला पोसा, उन्हें वो शिक्षा दी जिसके वो काबिल थी। पर बड़ी बहन अपना दसवीं के बाद पढ़ना छोड़ देती है ताकि छोटी बहन पढ़ पाए। साथ ही उसकी माँ को गरीबी में पैसों को ज्यादा ना जुटाना पड़े। खैर, अगले दिन सुमन रोटी बना रही थी और मोहिनी कपड़े धो रही थी। तभी सुमन त्रिशा को बुलाती है। त्रिशा बेटी, जरा यहाँ आना, मेरी खाना बनवाने में मदद कर दे, जल्दी से ये सब्जी को काट। ओहो माँ, मैंने अभी अभी नेल पेंट लगाई है, आपकी सब्जी काटने के चक्कर में मेरी मेहनत बर्बाद हो जाएगी। नहीं बाबा नहीं, मैं नहीं कर सकती, आप खुद कर लो या दीदी को बोल दो। अरे तुझे पता है ना वो कपड़े धो रही है, फिर भी कभी तो मेरी कोई बात सुन लिया कर, हर काम को मना करती है, बदतमीज लड़की, ज्यादा पढ़ लिख कर हमारे ही सर पर नाचेगी क्या? वो दब, फिर से आपने वही सारी पुरानी बातें शुरू कर दी मुझे टॉन्ट देने के लिए। हाँ, मैं बदतमीज हो गई हूँ, पढ़ाई लिखाई जरूरी होती है ताकि इस गवारपन को पीछे छोड़ दिया जाए। आप खुद कर लो काम या बड़ी दीदी कर लेगी, मुझे अपने हाथ खराब नहीं करने। क्या करेगी तू फिर? कुछ करना है तुझे? नहीं, मुझे कुछ नहीं करना, जब देखो काम के लिए बकर बकर सुनाती रहोगी आप। ये कहकर त्रिशा घर से बाहर चली जाती है और ये सब मोहिनी सुन लेती है। सुमन अपना सर पकड़कर रो रही थी।
हे छठी मैया, बहुत मन्नत करके मैंने आपसे अपनी दोनों बेटियों को पाया है। मेरी बड़ी बेटी इतनी संस्कारी, सरल, कोमल स्वभाव की है, पर मेरी छोटी बेटी बिल्कुल बिगड़ गई है। मेरी बात नहीं मानती। ऐसा भी क्या मॉडर्न होने का फितूर है कि हमें ही gawar समझती है। इसके लिए मोहिनी ने सिर्फ दसवीं तक पढ़ाई की ताकि छोटी बहन पढ़ सके, और आज यही इतना सुना देती है। छठी मैया कृपा करो कि ये अपनी बड़ी बहन की तरह ही बने और अपनी बुरी आदतों को छोड़ दे। पता नहीं इस छठ पूजा पर पूजा करेगी भी या नहीं। तभी मोहिनी अपनी माँ के आंसुओं को पोंछती है। माँ आप चिंता मत कीजिए, त्रिशा धीरे धीरे समझ जाएगी और वो हमारे साथ छठ की पूजा भी करेगी। वैसे आप मेरे साथ बाजार जाकर छठ की तैयारी नहीं करेंगी? हमें कितना सारा सामान लेना है, बांस की टोकरी, सूखे नारियल और भी बहुत कुछ। हाँ हाँ सब लेंगे, लेकिन बांस की टोकरी मैंने खुद बना ली है, पहले यही तो बेचती थी मैं। वैसे भी परसों से छठ शुरू हो रही है, तुम दोनों के लिए मैंने बहुत प्यारा सूट सिला है, पता नहीं त्रिशा उसे पहनेगी भी या नहीं। माँ आप चिंता मत कीजिए, मैं उसे कह दूंगी। अगले दिन दोनों माँ बेटी छठ पूजा के सारे जरूरी फल सामग्री ले आती हैं। माँ देखिए, छठ पूजा का सारा सामान आ गया है ना, मुझे तो सब ठीक लग रहा है। हाँ मुझे भी ठीक लग रहा है। अरे त्रिशा हमेशा फोन में ही घुसी रहती है, जरा यहाँ पर आकर पूजा की तैयारी भी देख ले कि कुछ छूटा है या नहीं। और तेरे लिए नया सूट बनाया है, देख कितने प्यार से मैंने उसे पहन लियो कल नहा खा के टाइम। छी, ये कपड़ा कितना पुराना है, इससे आपने सूट बनाया है। मैं तो इसे बिल्कुल नहीं पहनने वाली, इसे पहनकर तुम्हारे जैसी gawar लगूंगी और मैं छठ पूजा में नहीं आने वाली। त्रिशा ये तू कैसी बातें कर रही है, तू हर चीज के लिए मना कर देती है, पर पूजा में तो तुझे शामिल होना ही होगा। पूजा में मुझे आना है या नहीं मैं आपको उसी वक्त बता दूंगी। अगली सुबह दोनों माँ बेटी छठ पूजा की सारी तैयारी कर लेती हैं। सुमन नहाए खाए की विधि पूरी करती है और उसके अगले दिन खरना करती है ताकि व्रत अच्छे से निभा पाए। और दोनों माँ बेटी मिलकर मीठे पकवान, पूरी खीर तैयार करती हैं। मुझे तो लगा था इस बार भी हम पैसे इकट्ठे नहीं कर पाएंगे छठ पूजा के लिए। ऐसे कैसे नहीं कर पाते, मैंने पिछले महीने कितने ज्यादा सूट सिले हैं सिर्फ छठ पूजा मनाने के लिए, और बांस की टोकरियां भी बेची थी, भूल गई। नहीं माँ, अच्छे से याद है मुझे। त्रिशा तू भी थोड़ी मदद करवा दे। हाँ जा, आपको पता है ना मुझसे कुछ काम करवाना यानी भैंस के आगे बीन बजाना, फिर <laughs> व्हाट हैपेंड दी? <laughs> यही कि आज तूने ना काम करने के चक्कर में खुद को ही भैंस बोल दिया। <laughs> बस करो तुम दोनों। क्या करूं माँ, हंसी ही नहीं रुक रही आज। इस बात से त्रिशा का मुंह फूल जाता है। छठ पूजा का तीसरा दिन था, सब छठ घाट पर जाने के लिए तैयार थे। सुमन त्रिशा को छठ घाट पर चलने के लिए बहुत मनाती है। तभी बस त्रिशा, बहुत तेरी नाना सुन ली, अब चुपचाप पूजा के घाट तक चलकर पूजा कर ले। तुझे पता है ना सूर्यास्त का समय है, और ये तूने अभी तक कपड़े चेंज क्यों नहीं किए? आज के दिन तो छोटे कपड़े मत पहन। मेरी gawar दीदी, मैं ऐसे ही कपड़े पहनकर जाऊंगी, चलना है तो बताओ। वैसे भी ये छठी माता, इन व्रत पर मेरा कोई विश्वास नहीं है। अच्छा ठीक है मोहिनी बेटा, ले टोकरी उठा ले, ऐसे मत बोल कि तुझे विश्वास नहीं है। फिर सुमन जमीन पर लेट कर छठ पूजा के घाट पर जाती है। वहीं मोहिनी के सर पर बांस की टोकरी थी, उन्हीं के साथ त्रिशा सड़क पर फोन चलाते हुए चल रही थी। उसको पता ही नहीं चलता कि वह कब बीच रोड पर आ जाती है। इतने में पीछे से एक तेज रफ्तार में कार आती है जो त्रिशा को टक्कर मार कर चली जाती है और उसकी चीख निकलती है। आह माँ, छोटी, हे छठी मैया, ये मेरी बच्ची को क्या हो गया? मोहिनी जरा देख। त्रिशा की आवाज सुन मोहिनी और सुमन घबरा जाते हैं और उसे खून में लथपथ देखते हैं। माँ जल्दी चली, हॉस्पिटल चलना होगा। नहीं, छठी माता ने ही मेरी बेटी को मुझे सौंपा था, वही इसे ठीक करेंगी। छठ पूजा पर चल। दोनों माँ बेटी किसी तरह त्रिशा को छठ पूजा के घाट पर ले आती हैं और सुमन छठ माता की विधि शुरू करती है। डूबता सूरज को अर्घ देती है। वहीं मोहिनी अपनी बहन के सर पर खून को रोके हुए थी। हे सूर्य देवता, इस जल अर्पण को स्वीकार कीजिए। छठी मैया, मेरी बेटी नादान है, उसकी इस भूल को माफ कर दीजिए। मेरी बेटी को मेरे पास लौटा दीजिए, उसे ठीक कर दीजिए, उसका बहुत खून निकल रहा है। आज के दिन आपको मेरी बात सुननी ही होगी। छठी मैया, मेरी छोटी बहन को माफ कर दीजिए, उसे ठीक कर दीजिए, मैं उसे ऐसी हालत में नहीं देख सकती। अरे छठी मैया का पवित्र जल अपनी बहन पर छिड़क दो, क्या पता ठीक हो जाए। जी। फिर मोहिनी छठ मैया के घाट का पानी अपनी बहन पर छिड़कती है और देखते देखते उसका खून बहना बंद हो जाता है और वह होश में आती है। माँ, माँ, छोटी होश में आ गई। जय हो छठ मैया, मैं जानती थी आप मेरी बेटी को ठीक कर देंगी, आपका बहुत धन्यवाद। मैं यहाँ कैसे आई? मुझे तो चोट लग गई थी, है ना? मुझे नहीं लगा था कि मैं बचूंगी। पागल है त्रिशा, ऐसे नहीं बोलते, शुभ शुभ बोल। आज तू जिंदा है तो सिर्फ छठी मैया की वजह से। तुझे उन पर विश्वास नहीं था ना, उनकी वजह से ही तू आज सही सलामत है। उन्होंने ही मुझे तुम दोनों को दिया है। माँ दीदी, मैंने आप दोनों के साथ बहुत गलत किया। छठ मैया मुझे माफ करना जो मैंने आपके लिए ऐसे शब्द निकाले। मुझे विश्वास हो गया है और अब से मैं हमेशा छठ की पूजा बहुत विधिवत तरीके से संपूर्ण करूंगी। मैं जानती थी एक दिन मेरी बेटी सयानी हो जाएगी। इस तरह तीनों माँ बेटी छठी मैया की विधि को पूरा करती हैं। अगले दिन उगते हुए सूरज को अर्घ देती हैं, जिसके बाद तीनों एक साथ खुशी खुशी रहते हैं और उनके जीवन से गरीबी भी छट जाती है।
बहन, तुम क्या कर रही हो? मुझे काम पर जाना है, तुमने अभी तक मेरे लिए खाना नहीं बनाया।
भैया खाना कहाँ से बनाए, घर में तो राशन का एक दाना तक नहीं है। भैया आप राशन ले आओ, कल भाई दूज है, आपको पता है ना?
मेरी प्यारी बहनों, मुझे सब पता है, लेकिन क्या करूँ, रोजी इतनी कम है और घर के खर्चे इतने ज़्यादा कि घर की परेशानियाँ कभी खत्म ही नहीं होती।
कोई बात नहीं भैया, जिंदगी की ये उतार चढ़ाव तो चलते ही रहते, आप काम के लिए लेट हो जाओगे, इसलिए आप चले जाओ। अपनी बहन की बात मानकर अभिषेक वहां से चला जाता है। अभिषेक एक फूलों की दुकान में काम किया करता था, जहां वह लोगों को फूलों के गुलदस्ते बनाकर दिया करता था। इसी से उसे हर महीने पांच हजार रुपए मिल जाया करते थे।
मालिक, कल हमारे घर पर भैया दूज है। मेरी दोनों बहनें बहुत उम्मीद लगाकर बैठी हैं। मुझे कुछ पैसे चाहिए जिससे मैं उनका ये भैया दूज अच्छे से मनवा सकूँ। मैं जानता हूँ तनख्वाह आने में थोड़ा समय है, लेकिन एडवांस की मुझे बहुत ज़रूरत है।
देखो, यहाँ ऐसा नहीं चलता। हमारे यहाँ तनख्वाह पर ही पैसे दिए जाते हैं। और अगर तुम्हें यहाँ काम करने में इतनी दिक्कत है तो एक काम करो, कहीं और जाकर काम ढूंढ लो। लेकिन यहाँ तुम्हें तुम्हारी तनख्वाह के समय से पहले पैसे नहीं दिए जाएंगे।
अभिषेक का मालिक वहां से ऐसा कहकर चला जाता है, जिसके बाद अभिषेक फूलों की दुकान में ही उदास मन से काम करने लगता है। शाम तक काम करते करते जब वह छुट्टी लेकर वापस घर आता है तो उसकी दोनों बहनें बहुत खुश होती हैं। भैया आप आ गए, आप हमारे लिए कुछ लेकर नहीं आए हो, कल हम लोग क्या पहनेंगी? चलो मालिक ने पैसे तो दे दिए होंगे, हम बाजार चलते हैं।
माफ करना मेरी प्यारी बहनों, मालिक ने मुझे एक रुपया भी नहीं दिया। इसी के चलते हमारा कल का भैया दूज भी बहुत बुरा जाने वाला है।
नहीं भैया, आप थक गए होंगे, चलो आओ आराम कर लो, कुछ देर में मैं सभी के लिए खाना परोस दूंगी। शोभा के ऐसा कहने के बाद उसका गरीब लाचार भाई चुपचाप मुंह हाथ धोकर बैठ जाता है। कुछ ही देर में शोभा रूखा सूखा खाना सभी को परोस देती है। सभी लोग खाना खाकर सो जाते हैं। अगले दिन जब सवेरा होता है, अभिषेक अपने घर के दरवाजे के पास बैठा होता है। उसकी आंखों में आंसू होते हैं। क्या हुआ भैया, आप इस तरह सुबह सुबह यहाँ क्यों बैठे हो और आपकी आंखों में ये आंसू क्यों हैं?
मुझे अपनी लाचारी पर तरस आ रहा है। काश कि मैं इतना कमा पाता कि मैं तुम्हारे भैया दूज के त्योहार को अच्छे से मना पाता, लेकिन मैं कुछ न कर पाया।
आप ऐसा क्यों बोल रहे हो? आप हमारे बहुत अच्छे भाई हो, आप अपनी पूरी कोशिश करते हो और हमें इस बात से कोई परेशानी नहीं है कि आप हमारे भाई दूज के त्योहार को मना नहीं पाए। इस बार ना सही, अगली बार हम भाई दूज के त्योहार को बहुत अच्छे से मनाएंगे। भाई दूज के त्योहार पर सभी लोग अपने अपने भाइयों का भैया दूज कर रहे होते हैं। यहाँ वहां घूमने जाते हैं, अच्छा अच्छा खाना खाते हैं। तो वहीं शोभा, राधा और अभिषेक तीनों भाई बहनों के घर में सन्नाटा छाया होता है, जिसके चलते बेचारे अभिषेक को बहुत बुरा लगता है और वह काम की तलाश में भैया दूज वाले दिन भी निकल जाता है। चलते चलते वह एक मंदिर के पास पहुंचता है।
काम तो नहीं मिला, लेकिन जब मैं मंदिर के पास आ गया हूं तो भगवान से थोड़ी शिकायत ही कर लूं।
अभिषेक मंदिर की सीढ़ियां चढ़ते हुए मंदिर के अंदर भगवान की मूर्ति के पास खड़ा होकर हाथ जोड़ता है और भगवान से कहता है,
क्यों भगवान, क्यों तुमने मेरे साथ ऐसा किया? मैंने ऐसे कौन से पाप कर दिए जो मैं अपनी बहनों का अच्छे से ख्याल नहीं रख पा रहा हूँ? उनके भैया दूज पर उनके लिए कुछ नहीं कर पा रहा हूँ। मेरी बहनें जब दूसरी लड़कियों को देखती हैं तो उन्हें भी ऐसा महसूस होता होगा कि मैं उनके लिए आज तक कुछ नहीं कर पाया। ऐसा ही था तो आप मुझे पैदा ही ना करते इस दुनिया में।
अभिषेक ऐसा कहकर रोते रोते अपना सर भगवान के कदमों में पटकने लगता है। तभी भगवान की मूर्ति से एक आवाज आती है।
उठो मेरे भक्त, खुद को सजा देने से तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। मैं तुम्हारी मदद करूंगा और तुम्हारी सभी परेशानियां ठीक हो जाएंगी।
तभी मूर्ति के अंदर से एक चमत्कारी रोशनी निकलती है और उस रोशनी से एक नारियल बाहर आता है।
ये कोई मामूली नारियल नहीं, बल्कि भैया दूज का jaadui नारियल है। ये तुम्हारी सभी परेशानियां दूर कर देगा। इस jaadui नारियल की मदद से तुम कुछ भी मांग सकते हो, जो भी तुम्हें चाहिए तुम इससे मांग लेना।
jaadui नारियल को देखकर अभिषेक हैरान रह जाता है। वह उसे उठाता है और अपने साथ अपने घर ले आता है, जहां वह अपनी दोनों बहनों को jaadui नारियल के बारे में बताता है। भैया, आप कहाँ इस jaadui नारियल के चक्कर में पड़ रहे हो? ये सब किसी ने आपके साथ मजाक में कर दिया होगा। अगर ऐसा है तो चलो jaadui नारियल से कुछ मांग कर देखो। तभी अभिषेक jaadui नारियल को हाथ में पकड़कर कहता है,
ऐ मेरे jaadui नारियल, मुझे मेरी बहनों के लिए नए कपड़े और बढ़िया बढ़िया पकवान चाहिए।
अभिषेक के इतना कहते ही वहां बढ़िया बढ़िया पकवान और बहुत सुंदर कपड़े प्रकट होते हैं। ये देख शोभा, राधा और अभिषेक तीनों भाई बहन हक्के बक्के रह जाते हैं। अरे वाह, ये jaadui नारियल तो बहुत कमाल का है। सच में मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा, इससे हमें खाना और कपड़े मिले हैं। चलो मैं इससे कुछ मांगती हूँ। jaadui नारियल, हमारा ये टूटा फूटा घर बहुत बुरा लगता है, क्या तुम इसे एक नए घर में बदल सकते हो? राधा के कहते ही वह टूटा फूटा घर एक बहुत सुंदर घर में बदल जाता है, जिसके अंदर रहने की सभी सुविधाएं होती हैं।
बेशक हमें ये jaadui नारियल मिला है, लेकिन इस jaadui नारियल का हम उतना इस्तेमाल नहीं करेंगे कि हम इसके आसरथी हो जाएं। हम इसका इस्तेमाल बहुत ही ज्यादा जरूरत पड़ने पर करेंगे और मेहनत करके पैसा कमाएंगे।
भैया आपने बिल्कुल सही कहा, लेकिन आज भैया दूज है और हमें नारियल भी चाहिए। इस jaadui नारियल से हम थोड़े नारियल मांग लेते हैं। दोनों बहनें jaadui नारियल से नारियल मांगती हैं, जिसके बाद वह अपने भाई को बिठाकर उसके माथे पर तिलक लगाती हैं। थाली में जलते हुए दिए से वह अपने भाई की आरती उतारती हैं और उससे ऊपर थोड़े से चावल छिड़क कर उसे मिठाई खिलाती हैं और नारियल देकर अपने भैया दूज का त्योहार बहुत अच्छे से मनाती हैं।
मैंने जिंदगी में कभी नहीं सोचा था कि हमारा भैया दूज कभी इतना अच्छे से मन पाएगा। ऐसा लग रहा है जैसे मैं कोई सपना देख रही हूँ।
नहीं बहन, ये कोई सपना नहीं है, ये तो हकीकत है। भगवान ने हमारे ऊपर कृपा कर दी और ये कृपा हमारे ऊपर इसी तरह बनी रहे और ये जादुई नारियल हमेशा हमारे पास रहे, फिर हमें किसी भी चीज की दिक्कत नहीं होने वाली।
अभिषेक के ऐसा कहने के बाद वह भैया दूज का त्योहार बहुत खुशी से मनाते हैं और अगले ही दिन अभिषेक अपना काम खोलने के लिए सोच लेता है और वह जादुई नारियल से कहता है,
जादुई नारियल, तुम्हारी वजह से मैं इस बार का भैया दूज बहुत अच्छे से मना पाया हूँ, इसलिए मैंने सोच लिया है कि अब से मैं नारियल बेचने का काम ही करूंगा और खुद मेहनत करके पैसे कमाऊंगा।
वह जादुई नारियल से बहुत सारे नारियल मांगता है, जिसके बाद वह नारियल बेचने का काम शुरू कर देता है। नारियल बेचने का काम उसका बहुत अच्छा चलता है, जिसके चलते वह धीरे धीरे अपनी सभी परेशानियों को दूर कर लेता है और अपनी मेहनत के कमाए हुए पैसों से वह अपनी दोनों बहनों की शादी भी करता है। इसके बाद वह अपने जीवन में खुशी खुशी रहने लगता है।